Hello friends, this is Pawan Chaudhary, welcome to Unacademy. MPPSC 2019 के लिए हम एक नई सीरीज़ ऑफ कोर्सेज आप लोगों के लिए लेके आए हैं, जिसके अंदर आपका पेपर नंबर 1 से लेके पेपर नंबर 4 तक सभी जितने भी पेपर्स हैं उनका पार्ट ए और पार्ट बी पूरा जो उसका सिलेबस है उससे रिलेटेड जो आपके मेंस के क्वेश्चंस बन सकते हैं, जिसके अंदर आपके पी वाई क्यूज़ और करंट क्वेश्चंस, अभी जो करंट चीज़ें चल रही हैं उससे रिलेटेड कोई क्वेश्चंस अगर बन सकता है, उन सब के बारे में हम डिस्कशंस इसके ऊपर करेंगे। एक पूरा सीरीज़ आपका स्टार्ट हो रहा है, आंसर राइटिंग बैच है आपका फॉर द 2020 आपका 2019 मेंस के लिए, और मैं उसके लिए पेपर 2 का जो बैच है, पेपर 2 का बैच ले रहा हूँ। सेम सिमिलर आपका पेपर 1, 2, 3, 4 एंड पेपर 5, उन सभी के लिए आपका कंटिन्यू वहाँ पे आपका रहेगा, अलग-अलग एजुकेटर्स उसको लेंगे, ठीक है। उसमें सबसे पहले हम बात करते हैं सिलेबस की। तो एज you know कि 2019 सिलेबस में you have the paper 1, 2, 3, 4, 5, 6 and आपका इंटरव्यू होता है, ठीक है। तो आपको अगर इंटरव्यू तक जाना है तो आपको ये जो चारों सीढ़ियाँ हैं, ये छः सीढ़ियाँ हैं, चार भी नहीं, ये छः सीढ़ियाँ आपको क्रॉस करना पड़ेंगी, तब आप यहाँ पर पहुंच पाएंगे, ठीक है। तो इसका सिलेबस आपको पता ही होगा, पेपर 1 2 3 4 5 6 में कई बार बता चुका हूं, इस चैनल में ऑलरेडी मैं उसको डिस्कस दे चुका हूं। अभी हम बात करते हैं स्पेसिफिकली पेपर 2 की, द्वितीय प्रश्न पत्र जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, है ना, जिसके अंदर आपका polity and social sectors and education, international institution वगैरह कई सारी चीज़ें यहाँ पर आपकी आती हैं। जैसे आपका कॉन्स्टिट्यूशनल मेकिंग, पूरा संवैधानिक सिस्टम है, है ना, उसके बाद आपकी पूरी प्रशासनिक संरचना है, इंटरनल सिक्योरिटी है, सोशल आपके कुछ इश्यूज़ हैं, उसके अलावा आपके कई, अ, जो लॉ वगैरह है वो लॉ वगैरह है, जैसे S C S T act, human right, अ, आपका एक्ट है, उसके अलावा आपका डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट वगैरह, ऐसे कई सारे जो एक्ट्स हैं उस एक्ट्स उसके अंदर वहाँ पर आपके शामिल है। तो ये पार्ट ए का हो गया। पार्ट बी की हम बात करेंगे तो उसमें सोशल सेक्टर है, सामाजिक क्षेत्र, स्वास्थ्य, शिक्षा एवं सशक्तिकरण, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ये टॉपिक तो हर कोई बना लेता है, लेकिन ये जो टॉपिक है ये हर किसी के बस की बात नहीं, क्योंकि लोगों ने उसको ठीक से पढ़ा नहीं है, या पढ़ा भी है तो उसका आंसर राइटिंग ठीक से नहीं किया हुआ है। तो इस पोर्शन में तो आराम से आप 150 नंबर का पोर्शन है तो लोग 70, 80, 90 नंबर तक ले आते हैं, लेकिन सबसे जो मेन जो स्ट्रेस होता है वो यहाँ पे होता है, ठीक है। तो मैं इसको कवर करूंगा। उसमें आपका फिर शिक्षण प्रणाली मतलब education system, human resource management, welfare scheme of the government, state government and central government both, दोनों में कवर करूंगा। और उन स्कीम्स के अंदर आपका जो, अ, इंटरनेशनल, अ, जैसे आपका वर्ल्ड बैंक हो गया या दूसरे आपके आई बी I Ds वगैरह हो गए, उनका क्या कॉन्ट्रीब्यूशन है उसके बारे में बात करेंगे। पब्लिक सर्विस, पब्लिक व्यय, लोक व्यय, पब्लिक एक्सपेंडिचर है ना, और उसका कंट्री, उसका लेखा वगैरह, अकाउंटिंग, सी ए जी वगैरह सब कुछ, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस कई सारे दिए हैं, तो इन सब के बारे में हम इसके अंदर डिस्कस करेंगे। अब इसमें इसका पैटर्न क्या होगा मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ इसके अंदर कि इसके अंदर क्या होगा कि इसके अंदर पूरा पेपर 2 का कवर होगा। 20 डे तक ये कोर्स चलेगा, एवरी डे मतलब ये क्लासेस होंगी, दो क्लासेस होंगी इसके, तो session is 7 to 8 and 8 to 9 है ना, ये दो सेशंस आपके कवर किए जाएंगे। लैंग्वेजेस हिंदी इंग्लिश बोथ है ना, जो हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेजेस होंगी, क्योंकि मेरा दोनों के अंदर होता है एज you know, okay. तो इसमें होगा क्या, इसमें आपको क्या करा है, पहले आपको पेपर दिया जाएगा, है ना, कि कोई भी पेपर है, जैसे I will put a topic number one, जैसे सामाजिक क्षेत्र मैंने उठा लिया, आपका टॉपिक नंबर फोर है वो उठा लिया मैंने, तो उसके अंदर मैं क्या करूँगा कि there is a gap between the two three day का गैप होगा मेरे इसमें, तो I will give you a paper, है ना, एक दिन पहले पेपर दे दूंगा, आपको पता होगा कि आपको ये टॉपिक प्रिपेयर करना है, टॉपिक नंबर फोर करना है, टॉपिक नंबर फाइव करना है, तो you are aware about that, ठीक है। अब उस टॉपिक को प्रिपेयर करें। अब प्रिपेयर कहाँ से करें, उसके लिए ऑलरेडी ट्वेंटी नाइनटीन का जो कोर्स है मैं आपको पढ़ा चुका हूँ, <coughs> और उस ट्वेंटी नाइनटीन के कोर्स में आप जब जाएंगे तो आपको पूरा सिलेबस टू द पॉइंट एक एक टॉपिक आपको वहाँ पर मिल जाएगा। आपको वहाँ पर जाकर उसको कंप्लीट करना है, उसको पूरा करना है। जैसे आप उसको पूरा करेंगे फिर आपको मैं पेपर दूंगा, you have to write the answer, और उसके बाद जो सेशन होगा उस सेशन में हम उसको डिस्कस करेंगे, है ना, मैं भी और रजत सर भी, दोनों सर उसको वहाँ के आपका डिस्कस करेंगे, सब अपने अपने पॉइंट्स को वहाँ पे डिस्कस किया जाएगा, ठीक है। तो हिंदी और इंग्लिश दोनों के अंदर होगा स्पेशली, है ना। रजत सर इसके अंदर आपका जो पार्ट ए है आपका, तो part A Rajat sir complete करेंगे, एंड जो पार्ट बी है तो पार्ट बी जो है वो मेरे द्वारा कवर किया जाएगा, सोशल सेक्टर वगैरह वगैरह ये सब चीज़ें, तो ये मैं कवर करूंगा इसके अंदर, ठीक है। तो 25 लाइव क्लासेस होंगी, उसका पीडीएफ जो है वो आपको पीडीएफ मिल जाएगा आपके फीड के अंदर, और दोनों पेपर है वो भी मिल जाएंगे। और जो बच्चे आंसर राइट करेंगे तो उनको हम एनालिसिस करेंगे क्लास के अंदर, तो आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों का, तो एक एक स्टूडेंट का जो आंसर राइटिंग है उसको हम एनालिसिस करेंगे, जो मुझे लगा काफ़ी अच्छा अगर उसने लिखा है तो उसको लेकर हम एनालाइज भी करेंगे, और जो बेस्ट आंसर्स होंगे उसको मैं आपको प्रोवाइड करूँगा पीडीएफ के माध्यम से, ताकि आप उसको एक बार देख सकें और उसी तरीके से वहाँ लिखने की कोशिश करें, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट है आपके लिए, और डाउट क्लियरिंग सेशंस वगैरह उसके अंदर आपके वहाँ पे वो भी कंडक्ट किए जाएंगे, ठीक है। तो रजत सर हैं, उनको पाँच साल से ज़्यादा का एक्सपीरियंस है mppsc में पढ़ाने के लिए, मुझे भी तीन चार साल का एक्सपीरियंस तो हो ही गया है पढ़ाते हुए, ढाई साल तो अनअकैडमी पे हो गया, ओके। उसके अलावा सब्सक्रिप्शन लेने के लिए आपको क्या करने का है, आपको mppsc का जो ऑप्शन है वो सिलेक्ट करना है, mppsc व्यापम। याद रखें बहुत सारे बच्चे mppsc सिलेक्ट कर लेते हैं, वो महाराष्ट्र पीएससी है, mppsc इन व्यापम आपको सिलेक्ट करना है, गेट सब्सक्रिप्शन पे क्लिक करना है, ओके। जैसे सब्सक्रिप्शन पे क्लिक करेंगे तो गेट सब्सक्रिप्शन पे आप जाएंगे, वहां पर जाने के बाद आपको <coughs> सिलेक्ट करना है एक साल, दो साल, छः महीने, तीन महीने, एक महीने, कितने का आपको लेना है। वैसे आप अगर एक साल का लेते हैं तो इट कॉस्ट सेवन थाउजेंड रुपीज़, ठीक है। अब उसके बाद जो दो साल का कोर्स है इट कॉस्ट है eight thousand four hundred rupees, but इसमें आप अगर मेरा कोड है तो कोड इज पवन लाइव, इस कोड को आप यूज़ कर लेंगे तो आपको ऑलरेडी दस परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। तो ये कोर्स जो है वो आपको तकरीबन सिक्सटी थ्री हंड्रेड का आपको मिल जाएगा, है ना। अब इसमें अगर आपके पास क्रेडिट पॉइंट्स हैं तो उन क्रेडिट पॉइंट का आप यूज़ करें, क्रेडिट पॉइंट का यूज़ करके आप फर्दर टेन परसेंट डिस्काउंट वहाँ पर ले सकते हैं। मैं बोलूँगा अगर आप एक साल या दो साल, मतलब आप दो हज़ार बीस इक्कीस की तैयारी कर रहे हैं, अभी भी शुरू किया है, तो you have to go for two year subscription, काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पर है, ठीक है। उसी तरह से आप फिर सब्सक्रिप्शन करेंगे, उसके बाद उसको बैच के अंदर आपको इनरोल करना पड़ेगा, तो उस कोर्स को खोलेंगे, इनरोल इन द बैच, आप इनरोल करेंगे तो ही आपको उसके मैसेजेस हैं, उसके नोटिफिकेशंस आपको अपने ऐप के ऊपर दिखेंगे। तो जो जो भी कोर्स आपने इनरोल कर रखे हैं उनका लिस्ट आपको इस प्रकार से वहाँ पे आपको दिख जाएगा। जैसे नौ बजे दीपांशु सर का क्लास है, फिर क्विज है, फिर सर का क्लास है, फिर दीपांशु सर का क्लास है। तो इस प्रकार से जो शेड्यूल है वो शेड्यूल आपको वहाँ पे शो हो जाएगा। तो जो कोर्स आप एनरोल करेंगे उन्हीं का आपको दिखेगा। उसके अलावा आपको पीडीएफ कैसे डाउनलोड करना है, तो there is option of the जो कोर्स को आप खोलोगे तो यहाँ पर आपका डाउनलोड का ऑप्शन होगा, यहाँ से लेक्चर डाउनलोड हो जाएगा। यहाँ पर आपको व्यू पीडीएफ का होगा, आप डाउनलोड कर सकते हो। और आप जब शेयर करना चाहें तो यहाँ से उसको जो शेयर है वो शेयर भी यहाँ से आप कर सकते हैं, ठीक है। उसके लिए जो स्पेशल क्लासेस होती हैं, जो प्लस क्लासेस होती है, वहाँ पर एक इंपॉर्टेंट फीचर है, the feature is the poll, ठीक है। तो पोल का एक इंपॉर्टेंट फीचर है, वहाँ पर आपसे कोई भी क्वेश्चन पूछा जाता है, जैसे क्वेश्चन है कि इनमें से कौन सा जो है भारतीय बैंक नहीं है, इंडियन बैंक नहीं है, तो आपको पोल के अंदर ऑप्शन आते हैं, काफ़ी लोग उससे अवेयर भी हैं, रोज़ ग्यारह बजे मेरी उसकी क्लास होती है, तो आप उसमें आंसर चूज़ कर सकते हैं। तो उसके बाद आंसर चूज़ करने के बाद जो है आपको आ, उसका जो पोल है वो दिखाई देगा कि आपका आंसर सही है या गलत है, एंड अकॉर्डिंग टू आपकी जो रैंकिंग है पूरे कोर्स, पूरे उस लेक्चर की, तो रैंकिंग भी दिखाई जाएगी। टॉप टेन रैंकिंग हम आपको शो करेंगे, हंड्रेड तक अगर आपकी रैंकिंग है तो हंड्रेड तक रैंकिंग आपको वहाँ पर आपका शो करेगी, ठीक है। तो इस प्रकार से इकोनॉमिक एमसीक्यूज का ये ऐसे एक, एक डेमो टाइप मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पर आपको पोल्स वगैरह है, वो पोल्स वगैरह भी आपको अवेलेबल हो जाएंगे। अब क्लास के दौरान आपको कोई डाउट है, है ना, तो डाउट के लिए वैसे ही एजुकेटर्स ऑलरेडी आपका आंसर करते हैं, लेकिन फिर भी स्पेसिफिकली आपको कोई डाउट है, आपको कुछ इमेज वगैरह सर को सेंड करनी है, तो उसके अंदर यहाँ पर आप क्वेश्चन के ऊपर क्लिक करके टाइप योर क्वेश्चन, आप यहाँ पे अपने क्वेश्चन टाइप कर सकते हैं कि आपको क्या इशू है। वो क्वेश्चन आपके ऊपर की ओर यहाँ पे दिखाई देगा, और कोई इमेज अगर अटैच करनी है तो आप इमेज अटैच करके भी यहाँ पर आप उसमें ऐड कर सकते हैं, ठीक है। सो एजुकेटर जो है उसको एक्सेप्ट करेगा और एक्सेप्ट करने के बाद वो आपको वहाँ पर आपका शो हो जाएगा, ठीक है। सो <clears throat> उसके अलावा डाउट क्लियरिंग सेशंस होते हैं। अब इनमें क्या होता है कि दो तीन चार लेक्चर के बाद डाउट सेशन होता है, वहाँ पर आपसे जो डाउट है पिछले दो तीन लेक्चर के वो पूछे जाते हैं कि क्या डाउट आपको है या उसमें रिविजन है, तो एक तरह से रिविजन हो जाता है। तो there is also a doubt clearing session, है ना, वो भी आपका कंडक्ट होता है। उसके बाद वीकली मेगा क्विज है, तो हर कोर्स के अंदर वीकली क्विज और मेगा क्विज होता है। तो जो भी कोर्स आप एनरोल करेंगे स्पेशली प्री का, उसके अंदर क्या होगा, एक मेगा क्विज, आप एक वीकली क्विज होगा। जैसे मेरा जो कोर्स है उसमें बारह बजे प्री के कोर्सेज में आपको मिल जाएगा, वीकली क्विज होता है। उसके अलावा मेगा क्विज जो है, जब कोर्स खत्म होगा at the end of the course, वहां पर आपको मेगा क्विज कंडक्ट होगा, जो काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो मेगा क्विज, वीकली क्विज और मेगा क्विज वहां पे होंगे, ओके। उसके अलावा ये पूरा शेड्यूल आपको उसके अंदर दिखाई देगा, जो भी शेड्यूल है उसके अंदर, ठीक है। तो ये बात हुई कुछ आपके इस कोर्स की और क्या क्या चीज़ें हम करने वाले हैं। तो get enrol for this course, और मेरा जो कोड है पवन लाइव, वो यूज़ करना मत भूलिएगा। ये जो पांचों, जो पूरे पेपर वन टू थ्री फोर का पूरा जो सीरीज़ है, ये सीरीज़ आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि जो लोग तैयारी करके बैठे हैं, जिन्होंने पढ़ लिया है, एग्जाम थोड़ा लेट हो रहा है अभी, तो उनका एक रिवीजन का मौका मिल जाएगा उनको, ठीक है। So get registered for that and I hope it will be beneficially for you. Thank you.